Hi everyone, this is Vironika और आज हम बात करेंगे Chinese president Xi Jinping की, क्योंकि कल से मीडिया में बहुत रिपोर्ट्स हैं और आपने बहुत सारे चैनल्स को ये वीडियो बनाते हुए देखा होगा कि Chinese president Xi Jinping जो है वो under house arrest है। तो इसको थोड़ा सा एनालाइज करने की हम भी कोशिश करेंगे। यहाँ पे आप मेरे बारे में जान सकते हैं, this is my Telegram channel जहाँ पे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। Now see what is happening कि बोला जा रहा है कि China में कुछ उथल-पुथल चल रही है, कुछ ऐसा चल रहा है जो बाहर की दुनिया को मालूम नहीं है। और ये किस बेसिस पे कहा जा रहा है, क्योंकि China में काफ़ी वीडियोस जो हैं वो वायरल हुई कुछ अननोन अकाउंट से, जहाँ पे दिखाया गया कि बहुत ज़्यादा मिलिट्री मूवमेंट टुवर्ड्स Beijing हो रहा है और दूसरी जगह बहुत सारी फ़्लाइट्स जो हैं China की वो कैंसिल कर दी गई और कोई रीज़न उसके लिए नहीं बताया गया। तो इस तरह की कुछ हलचल हो रही है जिस पे पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि हो सकता है एक मिलिट्री कू China में हो रहा हो प्रेसिडेंट Xi Jinping को हटाने के लिए। लेकिन अब आप सोचेंगे कि प्रेसिडेंट Xi Jinping को हटाने वाला ऐसा कौन है? तो देखिए करंटली जो न्यूज़ सामने आ रही है उसमें कह रहे हैं कि he is under house arrest और क्रेडिबल चाइनीज़ क्रेडिबल मीडिया जो है अभी कुछ भी उन्होंने इस बारे में कंफर्म नहीं किया है। अब ये भी खबरें आ रही है कि इंडिया में ही मीडिया ये दिखा रहा है, तो ये क्या इंडिया की एक हाइप हो सकती है हमारे मीडिया की और सच में ऐसा कुछ है? बट अभी कुछ भी आप कहें कि हंड्रेड परसेंट तरीके से प्रूफ के साथ नहीं कहा जा सकता। अभी तक सिर्फ अनुमान लगाया जा रहा है कि ऐसा ऐसा हो सकता है कि China में हो रहा हो। इस तरह की रिपोर्ट्स आ रही कि पीएलए जो है, उनकी आर्मी जो है, उन्होंने टेक ओवर कर लिया है। अब इसकी इवेंट्स देखिए कैसे, बेसिकली आप जानते हैं कि एससीओ समिट चल रहा था उज़्बेकिस्तान में। तो एससीओ समिट एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसके टाइम टू टाइम मीटअप्स होते रहते हैं। अब वहाँ पे कुछ इनफॉर्मल मीटिंग्स भी होने वाली थी, जैसे कि Xi Jinping जो हैं रशिया के पुतिन से मिलने वाले थे, इंडिया से इनफॉर्मल मीटिंग्स उनकी हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ इनफॉर्मल डिनर्स जो हैं होने वाले थे। तो वो Xi Jinping ने एकदम सब रोक दिया, कुछ भी कैरी फॉरवर्ड नहीं किया और वहाँ से वो वापस आ गए, क्योंकि पूरा मीडिया जो है वर्ल्ड मीडिया वो इन जो हमारे लीड्स हैं नेशन के उन पे लीडर्स जो हैं उन पे नज़र रखे हुए थे कि इनफॉर्मल मीटिंग्स में क्या होगा, क्योंकि लद्दाख स्टैंड ऑफ के बाद ये एक अच्छा मूवमेंट था जहाँ पे इंडिया और China भी अपने रिलेशनशिप्स के आगे सुधार के बारे में बात कर सकते थे। बट एनीवे ऐसा कुछ वहाँ पे नहीं हुआ। अब देखिए कोई भी देश है वहाँ का लीडर उसको रिप्रेजेंट करता है, तो हमको लगता है कि वो लीडर ऑल पावरफुल है, उसके हाथ में सब कुछ है। Although to some extent this is true, लेकिन आपको पार्टी के हर मेंबर को साथ लेके चलना पड़ता है। अब जैसे China में सीसीपी है तो माना जा रहा है कि जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो xi Jinping से अब ज़्यादा खुश नहीं थी, बिकॉज अगर आप देखेंगे आ, कुछ इस तरह के डिसीजंस xi Jinping ने लिए हैं, जैसे कि पहले कोई भी प्रीमियर या कोई भी जो टॉप मोस्ट लीडर होता था वो दो साल तक रहता था, तो अब ऐसा लग रहा था इन्होंने वो वाला कंडीशन हटा दिया था कि ये ताउम्र जो है China को लीड करेंगे, वहाँ के प्रेसिडेंट रहेंगे। तो इससे भी बहुत से लोग नाखुश थे। फिर अभी रिसेंटली हमने देखा कि बहुत से लोगों को जो पॉलिटिकल फिगर्स थे, पुलिस चीफ थे, उनको काफ़ी सज़ा भी सुनाई गई और कुछ लोगों को फांसी की सज़ा भी दे दी गई because of corruption charges on them. तो इस तरह की न्यूज़, यानी जिसने भी xi Jinping से पंगा लेने की कोशिश की उसको रास्ते से हटा दिया गया। तो इस तरह की न्यूज़ भी सामने आ रही थी, तो काफ़ी लोग उनसे नाखुश भी थे xi Jinping से। बट हाउएवर कू होगा ऐसा तो किसी ने नहीं सोचा था कि there would be a coup there, but let's see कि अभी क्या हो रहा है। इंटरनेशनल डोमेस्टिक फ्लाइट्स आपकी कैंसिल कर दी गई। बोला जा रहा है कि, कि चाइनीज़ प्रेसिडेंट जो होते हैं वो पीएलए चीफ भी होते हैं, कि वहाँ से भी उनको हटा दिया गया है। अब देखिए एक्स चाइनीज़ प्रेसिडेंट हैं हुन जिनताओ और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं वेन जिबाओ। अब Song Ping, who is Song Ping? Song Ping एक बहुत पुराने वेटरन, पुराने लीडर हैं कम्युनिस्ट पार्टी के। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि उन्होंने इनको कन्विंस किया। इनके हाथ में ऐसा कोई एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल नहीं है, बट काफ़ी लोग इनको फॉलो करते हैं पार्टी में क्योंकि सबसे पुराने लीडर हैं। तो ये जिसको सपोर्ट करेंगे तो मतलब पार्टी की सपोर्ट भी उसको रहेगी। तो इन दोनों ने सॉन्ग पिंग को कन्विंस किया, अपनी तरफ इनको लेके आए। Okay, a former member of standing committee भी ये हैं, ताकि जो कंट्रोल है सीजीबी का, सीजीबी क्या है? सेंट्रल गार्ड ब्यूरो। बेसिकली जो सिक्योरिटी प्रेसिडेंट की रहती है उसके पीछे सीजीबी इन्वॉल्व होता है, और जो भी मेन चीज़ें होती है जैसे standing committee of ruling communist party है उसकी सिक्योरिटी के लिए भी सीजीबी होता है। तो सीजीबी जिसको सपोर्ट कर रहा है उसके पास मेजॉरिटी सपोर्ट रहती है, मतलब उसके फेवर में उस देश के लीडर्स हैं, उसके देश की आर्मी है। तो यहाँ पे सॉन्ग पिंग को इन्होंने कहा कि आप कंट्रोल ले लो सीजीबी का, सेंट्रल गार्ड ब्यूरो का। अब इस तरह की डेवलपमेंट्स ऑलरेडी चल रही थी, ऐसा नहीं है कि xi Jinping को इसके बारे में नहीं पता था, उनको पता था। तभी आप ऑलरेडी देखेंगे कि एससीओ समिट में उनका प्लान बहुत लास्ट में फाइनल हुआ that he is attending it, right. और Beijing में जैसे मैंने कहा देखिए सिक्स थाउजेंड डोमेस्टिक फ्लाइट्स और इंटरनेशनल फ्लाइट्स कैंसिल होना छोटी बात नहीं होती है, बट China इसको कवर कर रहा है। दे आर सेइंग कि हमारे यहाँ पे मिलिट्री एक्सरसाइज चल रही है, हो सकता है मिलिट्री एक्सरसाइज हो, हो सकता है ये जो एनालिसिस आ रहे हैं सामने ऐसा हो। So we actually have to wait, क्योंकि अनवेरीफाइड अकाउंट से लार्ज कॉन्वाइज दिखाई जा रही हैं, और इस तरह का अनुमान तभी लगाया जा रहा है कि कहीं मिलिट्री कू China में तो नहीं होगा। ये पिक्चर्स आप देखिए जो ट्वीट ट्विटर पे हमको मिलती हैं, इस तरह की पिक्चर्स दिखाई जा रही हैं कि China लार्ज व्हीकल्स जो हैं आर्मी की वो जा रही हैं। अब कू इन China रियल और फेक नॉट क्लियर, तो ये क्लियर नहीं है। मास कैंसिलेशन तो आपको दिख रहा है सिक्सटी परसेंट कैंसिल हुई है येस्टरडे, ये ऑथेंटिक न्यूज़ है। There could be huge churning before twentieth national congress of CCP, ये भी राइट है। Xi Jinping did not step out for 2.5 year, this is not true, right, there is a question mark on this. So इस तरह के अलग-अलग जो मीडिया ट्विटर पे आप देखेंगे तो दिस इज एक्चुअली ट्रेंडिंग कि China में क्या हो रहा है, ये ट्रेंडिंग में भी चल रहा है। और कहा जा रहा है Xi Jinping जैसे ही एससीओ समिट से लौटे हैं उनको एयरपोर्ट पे ही डिटेन कर लिया गया है, ये कहा जा रहा है, इसका भी कोई पुख्ता प्रूफ नहीं है, but this is what is going on in media. तो अल्टीमेटली मैं आपको ये चीज़ें इसलिए बता रही हूँ कि Xi Jinping का मेन अगर जो उनकी पार्टी के लोग उनसे खफा थे दो रीजंस पे ही, जो एक मेजर रीजन मैंने आपको बताया दो साल का टेन्योर जो उन्होंने एकदम उस कंडीशन को हटा दिया, और दूसरा कि काफ़ी लोगों को जेल में डाल दिया, जो भी Xi Jinping से जिसने भी पंगा लिया या तो उसको फांसी दे दी गई, तो काफ़ी लोग उससे नाखुश थे। इनफॉर्मल डिनर स्किप हो गया एससीओ में समिट में, ये भी मैंने आपको बता दिया। और इसके बाद लास्ट दस दिन में कहा जा रहा है कि सीजीबी की बहुत सारी क्लोज डोर मीटिंग्स हुई हैं और जहां पे यही डिस्कस हुआ है कि Xi Jinping से अब पावर कैसे वापस लेनी है, क्योंकि वो पावर को अब्यूज कर रहे हैं। So this was a result of Xi probability to become Chinese president for the third consecutive time, क्योंकि पहले ऐसा नहीं होता था, तो अब वो थर्ड कंसेक्यूटिव टाइम भी वही प्रेसिडेंट बनेंगे, ये वहाँ पे काफ़ी लोग नहीं चाहते। अब यहाँ पे सुब्रमण्यम स्वामी ने भी ट्वीट किया है new rumour to be checked, कि इसको ये र्यूमर है या सच है, सो नोबडी, किसी के पास किसी भी चीज़ का प्रूफ नहीं है। अब यहाँ पे rumour started after China's minister was sentenced to death of taking bribes. तो इस तरह के र्यूमर तभी सामने आ गए थे जब मिनिस्टर्स को, मैंने आपको कहा काफ़ी लोगों को सिर्फ करप्शन के चार्जेस में उनको मौत की सज़ा सुनाई गई। इनफैक्ट तीन पुलिस चीफ थे, जोंग डाउन, डेंग हुलियन, लुई जिन यून, जिनको सेंटेंस पहले दो साल की सज़ा दी गई, बाद में उनको फांसी की सज़ा दे दी गई। तो उसके बाद इस तरह के र्यूमर्स थे कि भाई अब Xi Jinping जो है वो अपने जो पावर है उसका एब्यूज़ कर रहे हैं। बट हाउएवर हमको यहाँ पे रशिया की सपोर्ट टूवर्ड्स Xi Jinping आते हुए भी नज़र आ रही है कि बिकॉज दे वांट, क्योंकि इस टाइम Xi Jinping रशिया के थोड़े फेवर में है। रशिया को उनकी सपोर्ट क्यों चाहिए? यूक्रेन के खिलाफ कि Xi Jinping सपोर्ट कर रहे हैं, मॉरली सपोर्ट कर रहे हैं। नाउ लेट्स सी कि रशिया इसको किस तरह से इस पर कॉमेंट करता है। So this is the news which is coming. और ये लेटेस्ट बहुत ही खतरनाक है कि स्ट्रॉन्ग र्यूमर्स हैं कि अगर मिलिट्री कू ये सक्सेसफुल जो रहा है China में, Xi Jinping को house arrest में डाल दिया है, ली क्योमिंग जो कि नए प्रेसिडेंट होंगे। सो जनरल ली क्योमिंग जो है या श्योमिंग, जैसे भी इनके नाम डिफरेंट तरीके से प्रोनाउंस होते हैं, so they are likely to succeed Chinese president. तो लेट्स सी कि कब इस चीज़ पे मोहर लगेगी या कुछ और निकल के सामने आएगा। We all are eagerly waiting कि China में क्या चल रहा है। सो दिस इज़ इट। बाकी आप अपनी प्रिपरेशन हमारे साथ आसान कर सकते हैं बिकॉज आपको यहाँ पे बहुत सारे एजुकेटर्स का चॉइस मिलता है जिनसे आप पढ़ सकते हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स आपको यहाँ पढ़ा रहे हैं। Subscription आप ले सकते हैं, this is the code VIROUPSC अगर आप मेरा कोड यूज़ कर रहे हैं, so you can get my personal guidance. Combo subscription, optional subscription, you can go for it. Mains batches हमारे ट्वेंटी सेकेंड सितंबर से लेटेस्ट शुरू हुआ है, you can get yourself enrolled. बाकी मेंस टेस्ट सीरीज भी आप ले सकते हैं। Iconic में यूल गेट अ मेंटोर जो आपको बताएगा किस तरह से आपको प्रिपरेशन करना है। अगर आप ईएमआई लेते हैं ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट है और ट्वेंटी नाइन्थ तक डाउट दरबार भी चल रहा है। Uh, बाकी if you want to score more optionals के साथ, so we have certain optionals also, इनकी प्रिपरेशंस भी आप Unacademy के साथ कर सकते हैं। ट्वेंटी सिक्स को बहुत बड़ा अनाउंसमेंट होगा लेट्स क्रैक यूपीएससी पे, so stay tuned for it. बाकी एक्साइटिंग प्राइसेस आप ले सकते हैं। चैनल का लिंक, ये जो नया चैनल है हमारा, इसका लिंक आपको मैड ओवर मैप्स आपको मिलेगा uh, हमारे डिस्क्रिप्शन में, सो डू फॉलो और मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम पे। Thank you so much.